जय हिंद दोस्तों पेश हूँ मैं आपके सामने आ, मेरी फिर से एक नई कविता लेके जिसका नाम है Wo Ajnabi। <laughs> साउंड्स काफ़ी अच्छा बहुत अच्छी पोएम लिखने की कोशिश की है एंड इस बार मैंने काफ़ी डिफरेंट ट्राई किया है। um, एक कन्वर्सेशन भी आप इसको बोल सकते हैं ये कन्वर्सेशन है बट ये पोएट्री के फॉर्म में है। एंड um, इसमें लास्ट में एक मोटो भी है। सो, Wo Ajnabi। सो पोएम कुछ इस प्रकार है आशा करती हूँ आप लोगों को पसंद आएगी। पूरा स्टॉल जब ख़त्म हो चला पूरा स्टॉल जब ख़त्म हो चला और थक कर हो गई थी मैं चूर बहुत। पूरा स्टॉल जब ख़त्म हो चला और थक कर हो गई थी मैं चूर बहुत। वो हौले हौले कदमों से आया। वो हौले हौले कदमों से आया। मैंने पूछा, चाहते क्या हो जनाब? कुछ नहीं बचा अब मेरे पास। चाहते क्या हो जनाब? कुछ नहीं बचा अब मेरे पास। सीधे सीधे तुनक कर कह दिया, होगी आस तो तोड़ दिया। हल्का सा मुस्काया वो, बोला न झुंझलाया वो। मैं तो आपको चाहता हूँ मैम। हैं? ये मैंने क्या सुन लिया? ऊपर करके आँखों से उसे घूर लिया। हेलो मिस्टर, जाइए यहाँ से। मूड नहीं है इसलिए मुँह न खुलवाइए। मैम, मैंने तो कुछ नहीं मांगा, मैं बस देना चाहता हूँ। धीरे से वो फिर बोला। मेरे मन में फूटा गुस्से का जैसे गोला। क्या चाहिए? क्यों आए हो? सिक्योरिटी बुलाओ। क्यों लाइन मार रहे हो बिना बात? बिल फाड़ रहे हो? आपको मैं बरसों से जानता हूँ। ये साड़ी आपकी माँ की है, ये भी जानता हूँ। ये जो घड़ी आपने पहनी है, आपको आपके यूके वाले भाई ने दी है? मैं अवाक थी। आपको मैं बरसों से जानता हूँ, ये साड़ी आपकी माँ की है, ये भी मैं जानता हूँ। ये जो घड़ी आपने पहनी है, ये आपके यूके वाले भाई ने दी है। उसके प्रश्न तमाम कर चुके मेरा चैन खराब। जी जी जी, कैसे, क्या चाहते हैं आप? इतनी जो इंक्वायरी निकाल कर सामने रख दी, लगता है कर ली हो मुझ पर पीएचडी। पीएचडी का पता नहीं, लेकिन पसंद आपको करता हूँ। सीधा सच्चा हूँ, सीधे ही बात ये कह देता हूँ। जान ना पहचान, तू मेरा मेहमान। जनाब बताएँ पहले अपनी पहचान। आप बताएँ, आप बताते उसके पहले ही मैडम बोल उठी। मतलब वो बताते उसके पहले ही ये मैडम बोल उठी।
तीस पार हूँ, थोड़ी सावली नाटी हूँ, दो सगाई है टूट रखी, दो छोटी बहनें हैं, न देने को दहेज है, अब कहें जनाब आपके अब क्या कहने हैं। तीस पार हूँ, थोड़ी सावली नाटी हूँ, दो सगाई है टूट रखी, दो छोटी बहनें हैं, न देने को दहेज है, अब कहें जनाब आपके क्या अब कहने हैं। इन सबसे फ़र्क मुझे पड़ता नहीं, आप अपना कह दे तो मैं अजनबी नहीं। कैसी बातें करते हो, इतनी आसानी से मरते हो। तुम्हारे माँ बाप मना करेंगे, मना लूँगा। सोसाइटी ट्रबल करेगी, वो तो हमेशा ही करती है, समझ लूँगा। ड्रामे होंगे, अजी सह लेंगे। इतनी भी क्या ज़बरदस्ती, क्या तुम्हें मैं इतनी अच्छी लगती? क्या खूब तुमने मुझमें पाया, जीवन भर फिर प्यार में मैंने धोखा क्यों है खाया? वो मैं जानता नहीं, लेकिन तुम्हें एस पैकेज अपनाता हूँ। खामियाँ तुम में लाख सही, लेकिन सोने सी सच्ची खरी हो तुम ही। आईने जैसी साफ हो, नेक दिल बेदाग हो, मेरे लिए यही गुण है काफ़ी। क्यों करती हो शक खुद पर तुम, कहीं से भी कमतर तुम नहीं। वो बोला, वो मैं जानता नहीं, लेकिन तुम्हें एस पैकेज अपनाता हूँ। एस पैकेज यानी with happiness and with sorry with flaws and faults दोनों, मतलब विथ अच्छाई एंड बुराई दोनों विथ पैकेज अपनाता हूँ। वो मैं जानता नहीं, लेकिन तुम्हें एस पैकेज अपनाता हूँ। खामियाँ तुम में लाख सही, लेकिन सोने सी सच्ची खरी हो तुम ही। आईने जैसी साफ हो, नेक दिल बेदाग हो, मेरे लिए यही गुण है काफ़ी। क्यों करती हो शक खुद पर तुम, कहीं से भी कमतर तुम नहीं। पसंद नापसंद क्या, सिर्फ अपनत्व है, जिसको अपना लिया वो अपना, दूजा पराया है। इसलिए एक बात मानना तुम सखी, इसलिए एक बात मानना तुम सखी, किसी का प्यार और साथ पाना हो तो, किसी का प्यार और साथ पाना हो तो, इसलिए एक बात मानना तुम सखी, किसी का प्यार और साथ पाना हो तो सबसे पहले खुद से प्यार, खुद का साथ निभाना सखी। इसलिए एक बात मानना तुम सखी, किसी का प्यार और साथ पाना हो तो सबसे पहले खुद से प्यार, सबसे पहले खुद से प्यार और खुद का साथ निभाना सखी, खुद का साथ निभाना सखी। जय हिंद, वंदे मातरम।
जय हिंद दोस्तों पेश हूँ मैं आपके सामने आ, मेरी फिर से एक नई कविता लेके जिसका नाम है Wo Ajnabi। <laughs> साउंड्स काफ़ी अच्छा बहुत अच्छी पोएम लिखने की कोशिश की है एंड इस बार मैंने काफ़ी डिफरेंट ट्राई किया है। Um, एक कन्वर्सेशन भी आप इसको बोल सकते हैं। ये कन्वर्सेशन है बट ये पोएट्री के फॉर्म में है। एंड um, इसमें लास्ट में एक मोटो भी है। सो, Wo Ajnabi। सो पोएम कुछ इस प्रकार है आशा करती हूँ आप लोगों को पसंद आएगी। पूरा स्टॉल जब ख़त्म हो चला पूरा स्टॉल जब ख़त्म हो चला और थक कर हो।